Stations का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Stations का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो स्टेशन का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Stations, यानी कि एक से ज़्यादा स्टेशन को हम Stations कहते हैं। और स्टेशन का अर्थ होता है अड्डा, स्थान, जगह, स्थिति, थाना, अधिकार, केंद्र, दशा, छावनी या पदवी। तो एक से ज़्यादा अड्डों, स्थानों, जगहों या पदवियों को हम Stations कहते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में स्टेशन का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Stations बनता है। और Stations का अर्थ होता है कि स्टेशन करता है या करती है, और स्टेशन करने का अर्थ होता है ठहरना या स्थापित करना। तो Stations का अर्थ होता है ठहरता है या ठहरती है, या ठहर जाता है या ठहर जाती है, या स्थापित करता है या करती है, या कर देता है या कर देती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि शुक्रवार को यहाँ थानों में दहशत का माहौल रहा, तो आप कहेंगे it was panic stations here on Friday. या अगर आप ये कहना चाहें कि पेट्रोल स्टेशनों पर धूम्रपान पर प्रतिबंध है, तो आप कहेंगे there is a ban on smoking in petrol stations. There is a ban on smoking in petrol stations. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमलावरों ने दो बिजली स्टेशनों पर हमला किया, तो आप कहेंगे the raiders attacked two power stations. The raiders attacked two power stations.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।